नमस्कार दोस्तों, बोर्ट्सकाई में आपका स्वागत है क्या आपको भी रात में लाइट आउन करके सोने की आदत है? अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए है क्योंकि ऐसा करना आपको बड़े जोखिम में डाल सकता है स्वास्ते से जुड़ी आपको कई समस्याएं हो सकती है इस्टडी में पाया गया है कि इससे शरीर को कई दना के नुकसान हो सकते हैं फिनबर्ज स्कूल आफ मैडिसिन के डॉक्टर्स ने रिसर्च में पाया कि एक रात भी नॉर्मर लाइट में आप सोते हैं तो गुलुकोज और कार्डियो वैस्कुलर रेगुलेशन में गड़बड़ी पैदा होती है जो हार्ड डिसीज, डाबिटीज और अन्ने मेटबॉलिक सिंड्रोम के जोखिम का कारक बन सकते हैं एक्सपर्ट का मानना है कि इससे हार्ड डिसीज का खत्रा है इस टडी में पाया गया है कि आर्टिफिशल रोश्णी, सिंपेटैटिक आम और इम्यून नर्वस सिस्टम को अक्टिव कर देती है ये दोना चीज़े शरीर में बाहरी आकरमर से लड़ने के जिम्मदार है इस शरीर को कूल बनाता है ताकि रात में सुकून से नेंद आए लेकिन जब ये चीज़े अक्टिव हो जाती है तो नेंद पर असर पड़ता है इससे कार्डियो वैक्सिलर फंक्शन पर असर पड़ता है टड़ी के मताबिक इन सब का रिजल्ट यही होता है कि शरीर में क्रॉनिक डिसीज का खत्रा बढ़ जाता है लाइट के असर से इस कार्डियन रिदम पहले से बिगड़ जाता है शरीर का मास्टर क्लॉक बिगड़ जाता है इससे बलड प्रेशर का जोखिम बढ़ जाता है इसके अलावा महिलाओं पर किये गए एक शोध में पाया गया है कि टीवी या लाइट जलाकर सोने वाले लोगों में मोटापे का जोखिम उन लोगों की तुल्ला में ज्यादा था जो लोग लाइट बंद करके सोते थे इसके लावा एक रिसर्च में शोध करताओं ने ये भी पाया कि रात में लाइट जलाकर सोई लोगों में जब सुबा जाच की गई तो इनसुलीन प्रत्यरोधी बढ़ा था इनसुलीन प्रत्यरोधी उस कंडीशन को कहते हैं जब मास पेशियां, पेट और लीवर इंसूलीन से सही प्रतिक्रिया नहीं करता है और शरीर को उर्जा देने के लिए बलड गुलुकोस का इस्तिमाल कम हो जाता है या हो ही नहीं पाता है इस कंडीशन से निबटने के लिए पैंकरियास को ज्यादा इंसुलीन बनाना पड़ता है इसी वज़ा से समय के साथ बलड शुगर का लेवल बढ़ सकता है इसके लाव स्टडी के मताबिक रात को लाइट जला कर सोने से डिप्रेशन का जोखिम बढ़ सकता है इलेक्ट्रोनिक उपकरणों से निकलने वाली नीली रौशनी आपके मोड पर सबसे बुरा प्रभाव डालती है रात की नीन की कमी की वज़ा से जो मूड स्विंग और चि कुलना भूले हैं